Hello friends, welcome back to my channel. Friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया से ही होंगे। फ्रेंड्स, अगर जूते गंदे, मैले या काले हो गए हैं तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी बात नहीं है। मैं आज इन्हें धोने का ऐसा तरीका आपको बताऊंगी, जूते एकदम से साफ हो जाएंगे। घर या किचन के मुश्किल से मुश्किल कामों को ये टिप और हैक बहुत ही आसान बना देते हैं। फ्रेंड्स, मैं कुछ ऐसे टिप और हैक लेके आई हूँ जो आपके रोज़ के मुश्किल कामों को बहुत ही आसान बना देंगे। तो चलिए देर न लगाते हुए देख लेते हैं कि आज की पहली टिप क्या है। पहली टिप प्याज कटिंग को लेकर है। देखिए, मैंने थोड़ा सा प्याज पहले से ही काट के रखा है। मैं प्याज ही कट कर रही थी तो सोचा कि क्यों ना आपसे ये टिप शेयर किया जाए। तो देखिए, जब आपको झटपट से प्याज काटना हो तो आपने कुछ इस तरीके से उसको काटना है जिस तरीके से मैं आपको काट कर दिखा रही हूँ। इस टिप को यूज़ करके आप ढेर सारा प्याज चुटकियों में काट कर तैयार कर सकते हो। ये प्याज को कट करने का बहुत ही बढ़िया तरीका है। छोटी सी और बहुत ही ज़्यादा आसान टिप थी। उम्मीद करती हूँ आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी। चलिए देख लेते हैं कि अगली टिप क्या है। देखिए, मैंने यहाँ पे पिल्लर लिया हुआ है। कई बार क्या होता है कि पिल्लर की धार बिल्कुल ही काम करना बंद कर देती है। पिल्लर की धार को तेज़ करने के लिए हमने क्या करना है कि प्याली ले लेनी है और प्याली को इस तरीके से उल्टा कर देना है और फिर इसके ऊपर पिल्लर को घिसना शुरू करना है। पिल्लर की धार को प्याली पर अच्छे से घिसना है ताकि ये अच्छे से तेज़ हो जाए। देखिए, आप इस तरीके से प्याली को पिल्लर के ऊपर भी घिस सकते हो, इससे भी पिल्लर की धार तेज़ हो जाएगी। अगर पिल्लर के ऊपर जंग आ गया है तो वो भी बड़े आसान तरीके से निकल जाएगी। मैंने आपको दो तरीके बताए, आपको जो तरीका अच्छा लगे आप उसे यूज़ कर सकते हो। कई बार पिल्लर के ऊपर जंग आ जाती है या मैल जम जाता है तो इस तरीके का यूज़ करने से वो भी बड़े आसान तरीके से निकल जाएगी। यानी कि इस एक टिप से हमारे दो काम एक साथ हो जाएंगे। इसकी धार भी तेज़ हो जाएगी और अगर मैल या जंग लगी हुई है तो वो भी आसानी से निकल जाएगी। अगली टिप लहसुन को लेकर है। लहसुन छीलना सबको ही बहुत मुश्किल काम लगता है, लेकिन इसे छीलना बहुत ही आसान है। आपने क्या करना है, रोटी पलटने वाला टर्नर ले लेना है। लहसुन को टर्नर के नीचे रखना है और ऊपर से दो या तीन बार प्रेस करना है। आप देखोगे लहसुन एकदम से छिलकर तैयार हो जाएगा। आप ढेर सारा लहसुन इस तरीके से छिलकर तैयार कर सकते हो। फ्रेंड्स, छोटी सी और बहुत ही आसान टिप थी। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत ही ज़्यादा काम आएगी। अगर आपको ये टिप थोड़ी भी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए देखते हैं कि गंदे से गंदे जूतों को हम कितने आसान तरीके से साफ़ कर सकते हैं। बस एक चम्मच हमने इस चीज़ का लेना है और चाहे जूते कितने भी गंदे, मैले या काले पड़ चुके होंगे वो चुटकियों में साफ़ हो जाएंगे। सबसे पहले दोनों जूतों के लेस निकाल लेने हैं। आप देख पा रहे होंगे ये कितने ही ज़्यादा गंदे हो गए हैं। ये जो सोल्यूशन बनाकर हम तैयार करेंगे इससे गंदे से गंदा जूता एकदम साफ हो जाएगा। सबसे पहले एक बेकार प्लास्टिक का बर्तन ले लेना है और इसमें डालना है तीन या चार चम्मच विनेगर के और फिर डालना है बेकिंग सोडा का एक चम्मच और फिर इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए, बस हमारा सोल्यूशन बनकर तैयार है।
अगर जूते ज़्यादा ही गंदे हैं तो आपने क्या करना है कि इसमें दो चम्मच डिटर्जेंट पाउडर के डाल लेने हैं। लेकिन मैंने इस सोल्यूशन को दो चीज़ों से ही तैयार किया है। और फिर ले लेना है कोई पुराना सा ब्रश। आपने एक बात ध्यान रखनी है कि इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं मिलाना है। अब देखिए हमने क्या करना है कि इस सोल्यूशन को जूतों पर अच्छे से लगाना है। ये जो सोल्यूशन बनाकर हमने तैयार किया है, इसको जूतों पर अच्छे से लगाना है। जूतों पर अभी पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। बच्चे हो या बड़े, जब भी कोई गेम खेलते हैं ना तो जूते एकदम से गंदे हो जाते हैं। तो इसमें टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं है। इस सोल्यूशन से चुटकियों में जूते साफ हो जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फ्रेंड्स, आप कहां कहां और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो, प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस किस कोने में देखी जाती है। देखिए, मैंने दोनों जूतों पर इस सोल्यूशन को लगा लिया है। अब हमने क्या करना है कि ये जो गंदे लेस हैं, हमने इसको इसमें डाल के रख देना है। बाद में इन्हें साफ़ करती बार बिल्कुल भी मेहनत नहीं करना पड़ेगी और ना ही घिसना पड़ेगा। अब क्या करना है कि आधा घंटे के लिए जूतों को ऐसे ही रख देना है और जैसे ही आधा घंटा हो जाए तो आपने इनको अच्छे से साफ़ कर लेना है। देखिए लेसिस कितने अच्छे से साफ़ हो रही है, इनका पूरा मैल जो है वो निकल गया है। बस इनको थोड़ी देर के लिए घिसना पड़ेगा और ये बड़े अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएंगी। आप देख पा रहे होंगे ये कितने ज़्यादा काले थे, लेकिन अब साफ़ हो गए हैं, तो इन्हें साफ़ करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। जूतों को हमने आधा घंटा के लिए रखा था। आप देख पा रहे होंगे कि जूतों का मैल जो है वो काफ़ी हद तक निकल गया है। बस अब क्या करना है कि ब्रश को लेना है और इस सोल्यूशन से जूतों को घिसना है। अभी हमने जूतों पर बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, बस इस सोल्यूशन से ही जूतों को घिसना है। देखिए नीचे की ये वाली साइड में बहुत ही ज़्यादा गंदगी जमा होती है, लेकिन आप देख पा रहे होंगे कि गंदगी जो है फटाफट निकल रही है और हमारे जूते चमक रहे हैं। ये बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन है, आप इसे मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करके देखना। कई बार जूते इतने ज़्यादा गंदे होते हैं कि उन्हें धोते धोते और घिसते घिसते हमारे हाथों में दर्द हो जाता है, लेकिन ये बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन है। इससे आपके हाथों में बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा और ना ही आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी। अब देखिए अंदर वाली साइड यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा गंदगी होती है, तो आपने इस जगह से भी अच्छे से साफ़ कर लेना है। फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को देखा करें और चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें, ताकि मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लेके आ पाया करूँ। फ्रेंड्स, कई बार हम क्या करते हैं कि जूतों को ऐसे ही कपड़े से पोंछ देते हैं या हल्का हल्का पानी लगाकर उनको साफ़ कर देते हैं और हम सोचते हैं कि हमारे जूते साफ़ हो गए, लेकिन वो गंदगी धीरे धीरे जमा हो जाती है और जूते फिर बहुत ही ज़्यादा गंदे और काले पड़ जाते हैं। फिर चाहे जूता नया भी हो, हम क्या सोचते हैं कि इसमें गंदगी जमा हो गई है, कौन इसे धोने का झंझट करे, और फिर हम क्या करते हैं कि उन्हें बेकार समझ के कचरे में फेंक देते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारे पैसे की भी बर्बादी होती है।
फ्रेंड्स, कहने का मतलब ये है कि जूतों को बीच बीच में धोते रहना चाहिए ताकि उनमें गंदगी जमा ना हो और जब धोएँ तो आसानी से साफ़ हो जाएँ। अब देखिए, मैंने जूतों को बहुत अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। इसी तरीके से आपने भी जूतों को घिसते हुए साफ़ कर लेना है। ये बहुत आसान तरीके से साफ़ हो जाएँगे, बिल्कुल भी मेहनत नहीं करना पड़ेगी। अब आपने क्या करना है कि इनके ऊपर पानी डालना है और फिर ब्रश से इनको थोड़ी देर के लिए अच्छे से साफ़ करना है ताकि जो जमा मैल हो वो अच्छे से निकल जाए। बस आपको थोड़ी देर के लिए ही जूतों को अभी घिसना पड़ेगा और ये अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएँगे। अब आपने क्या करना है कि इनको पानी से धो लेना है। जिस तरह हम बच्चों को नहलाते हैं उसी तरह इनको नहलाना भी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये गंदे हो जाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि जूते पहले कितने गंदे थे, लेकिन अब एकदम से चकाचक हो गए हैं और एकदम से चमक गए हैं। गंदे से गंदे या काले जूते पड़ गए हों, आप इस सोल्यूशन से उन्हें चुटकियों में साफ़ कर सकते हैं। देखिए पीछे वाली साइड आपने क्या करना है कि ब्रश लेना है और पीछे से भी इनको अच्छे से घिस लेना है, यानी कि इनको पूरे अच्छे तरीके से साफ़ करना है ऊपर और नीचे से, ताकि ये कहीं से भी गंदे ना रहें और एकदम से साफ़ हो जाएं। इनको घिस घिस के साफ़ करना है और अच्छे तरीके से नहलाना है ताकि ये कहीं से भी गंदे ना रहें। अगर आपको जूते जल्दी चाहिए और उन्हें सुखाने का टाइम नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं कि इन्हें 20 या 25 मिनट के लिए सोल्यूशन लगाने के बाद रख देना है और फिर आपने क्या करना है कि साफ़ कपड़ा लेना है और उससे इन्हें अच्छे से पोंछ लेना है, इससे भी जूते साफ़ हो जाएंगे। लेकिन जूतों को बीच-बीच में ज़रूर धोएं ताकि जूते जो है वो गंदे ना हो। अब देखिए जूतों को हाथ से इस तरीके से निचोड़ना है ताकि पानी जो है वो अच्छे से निकल जाए और जूते आसान तरीके से सूख जाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, जूते धुलकर बिल्कुल तैयार है। आप देख पा रहे होंगे ये कितने अच्छे तरीके से साफ़ हो गए हैं। अब क्या करना है कि इन लेस को भी साफ़ पानी में निचोड़ लेना है। ये देखिए कितने अच्छे से ये भी साफ़ हो गई हैं। बस अब आपने क्या करना है, इन जूतों को सूखने के लिए धूप में रख देना है। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.